अगर आप ये रन्बीर और देपिका को एक साथ स्क्रीन शेयर करते हुए देखने के इंतजार कर रहे हैं तो आपके लिए खुश खबरी है दरशल खबरी है कि 1952 में आई फिल्म बाईच्यू बावरा का संचर लेला बनसाली रिमेग बनाने जा रहे हैं जिसमें देपिका और रनबीर कपूर को कास्ट किया जा सकता है रनबीर और देपिका जब जब स्क्रीन पर आते हैं तो तब तब कमाल कर जाते हैं और शायद इसलिए बनसाली ने अपने musical drama फिल्म में इन दोनकी जोरी का कमाल दिखाना चाहते हैं हाला के फिल्म को लेकर अभी रनवीर और दिविका के तरफ से कोई हींट नहीं मिला है खबरे है कि जल्द ही बनसाली फिल्म के सिलसिले में इन सितारों के साथ बात कर सकते हैं आपको बता दी ये फिल्म बनसाली का ड्रेम प्रोजेक्ट है फिल्म को लेकर कई वार खब्रे सामने आ चुकी है पहले खब्रे थी कि फिल्म में बंसाली रनवीर सिंग को कास्ट करने की सोच रहे है लेकिन बंसाली रियल लाइफ कपल रनवीर और डिबिका को इस रोल के लिए कास्ट नहीं करना चाहते यही बचा है कि रनवीर को छोड़ कर बंसाली को रनवीर का ख्याल आया फिलाल तो बंसाली अपनी फिल्म गंगू बाई में बहुत ही बिजी है फिल्म में आले अभध लीड रोल में निज़र आए कि फिल्म के शूटिंग स्तार्ट हो गई थी लेकि लॉकडाउं की वज़े से रुख गय फिल्म के लिए तयार कईा करोड़ा का सेट भी तोड दिया गया बताया जा रहा है कि लोकडाउंー की बाद फिर सेसेट बनाय जाएगा और शूटिंग शुडू होगा तेलेविशन दुन्या की छोटी बड़ी न्यूस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आये तो कॉमेंट लाइक जरूर करना फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में